Hello friends friends Nios Deled के बारे में आप सब जान रहे हो कि पूरे देश में जो एक बच्चों के बीच में जिन्होंने से भी एनआईओएस से डीएलएड किया है उन लोगों के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। हर जगह के बच्चे, ये कोई अब किसी राज्य का मामला, किसी स्टेट का मामला नहीं रह गया है, ये पूरे देश, पूरे भारत का मामला हो गया है जिन्होंने भी एनआईओएस से डीएलएड किया है उन लोगों को लेकर के। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे असम के डीएलएड, Nios deled के छात्रों के बारे में, अभ्यर्थियों के बारे में, और साथ-साथ आप लोगों को जो है कलकत्ता में आज कोलकाता हाई कोर्ट में जो है Nios deled को लेकर के सुनवाई होनी है उसके बारे में भी बताएंगे, और अभी जो चीजें चल रही है Nios deled को लेकर के क्या-क्या स्टेप बढ़ाए जा रहे हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। सो फ्रेंड्स, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना, जिससे जब भी कोई अपडेट दिया जाए आपको इन्फॉर्मेशन इमीडिएटली मिल जाए। सबसे पहले तो असम के बच्चे जो असम के Nios deled के अभ्यर्थी हैं उन लोगों के लिए जो है ये बहुत बड़ी बात है। एक तो असम में का पहले मैं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन दिखाती हूँ जिसमें क्लियर तौर पे ये बोल दिया गया है कि असम के बच्चे जो एनआईओएस से डीएलएड जिन्होंने किया है असम में, आप देख लो जो वैकेंसी निकली है उसमें क्लियर तौर पर ये मेंशन किया गया है कि Nios deled और एनआईओएस से जिन्होंने भी डीएलएड किया है is no longer a valid qualification to be eligible for fresh recruitment to the post of teachers. और ये क्लियर तौर पे Nios deled के बच्चों को जो वैकेंसी आई है उससे बाहर किया गया है और इसका बेस रखा गया है सुप्रीम कोर्ट का फैसला। और इसी की वजह से जो है बच्चों ने अपना विरोध जताया है और वहां पर असम में जो है प्रदर्शन किया है। वो आप एक फोटो जो है आप देख सकते हो किस तरह से एकदम डिसेंट वे में अपनी बातों को रखा है। इसे ही कहते हैं शिक्षित यानी एजुकेटेड स्टूडेंट या एजुकेटेड अभ्यर्थी, जिन्होंने अपनी अपनी बात को रखा है, विरोध भी किया है, लेकिन एक डिसेंट वे में। आप देख सकते हैं ये आप यहाँ का जो फोटो देख रहे हैं ये Nios का ऑफिस है जो कि गुवाहाटी में है। वहां पर जाकर के इन लोगों ने अपनी बातों को रखी। जाहिर सी बात है आप लोगों ने बच्चे को ढूंढ ढूंढ करके जो है डीएलएड करवाया और ये भी बोल दिया कि भाई करना कंपलसरी है और आज के दिन आप उनको बाहर कर दे रहे हैं। समझ में नहीं आ रहा है कि क्या चीजें जो चल रही हैं। यहाँ पर भी आप देखिए विरोध करते हुए कि justice for Nios Deled, justice मांग रहे हैं, ये कोई गलत नहीं मांग रहे हैं, इनके साथ अन्याय हो रहा है। यहाँ पर भी इन्होंने अपना जो है एक बोल सकते हो याचिका, एक एप्लीकेशन जो है यहाँ पे पत्र दिया हुआ है कि इनको भी शामिल किया जाना चाहिए, अपने दर्द को जो है बताया है। तो ये तो हो गई आसाम से बात, जहां से जो है Nios deled के बच्चे लगातार अपनी बातों को रखने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने क्या बोला आपको कि ये अब एक स्टेट का मामला, एक राज्य का मामला नहीं रह गया है, ये हर राज्य का मामला है, हर स्टेट का मामला है एंड सभी को साथ में आकर के मिल करके खड़ा होकर के इसमें लड़ाई लड़नी होगी।
अभी जो चीज़ें हो रही हैं, एक कलकत्ता हाई कोर्ट से भी मामला है कि आज एनआईओएस को लेकर के जो है वहां पर सुनवाई होनी है, वहां पे क्या फैसला आता है और Nios Deled को लेकर के क्या-क्या चीज़ें होती है वो हम जरूर आपको बताएंगे जब भी इसका जो है अपडेट आएगा। फिलहाल हर स्टेट में अपने अपने मामले को जो है लेकर के चला जा रहा है और ऐसा नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आएगा वो हर राज्य पर लागू होगा। अगर हम ये चीज़ें देखने को जाते हैं कि भाई गलती किसकी है तो हर जगह पे आपको गलती नजर आएगी, इसलिए किसी एक पर ब्लेम डालना ये बिल्कुल सही नहीं होगा। यहाँ पर टाइम है हम मिल करके साथ में आकर के जो है लड़ाई को लड़े। अब मैं बता दूं आपको कोलकाता हाई कोर्ट के बारे में जो मैंने आपको बताया कि आज जो है साढ़े बारह बजे के करीब में कोलकाता हाई कोर्ट में Nios Deled को लेकर के एक सुनवाई है, उसमें क्या फैसला आ रहा है, क्या चीजें आ रही है, जब आएगा तो मैं आपको और डिटेल में बताऊंगी और पूरे कोर्ट रिपोर्ट के साथ, ताकि आप लोगों को डिटेल में पता चले। बट हर स्टेट में ये मामला को चलाया अब जा रहा है। अभी जैसे कि अभी आपको मैंने बताया था कि Nios Deled को लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी एक केस दर्ज किया जा रहा है जो कि डायरेक्टली गैजेट को लेकर के होगा कि भाई गैजेट को क्यों नहीं निकाला गया, उसकी जो है सफाई दी जाए, उसके बारे में बताया जाए, तो एक वो होगा। एंड दूसरा मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जा रहा है, जिसको हम लोग फ्रेश याचिका या फ्रेश रिट पिटिशन आप बोल सकते हो, जिसमें कि उसमें सभी राज्यों के बच्चे की तरफ से ये केस किया जाएगा। देखो, जब तक कोई केस नहीं हो जाता है तब तक हम नहीं बता पाएंगे कि केस जो है किस तरह से हो रहा है। लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट वाला जो मामला है इसमें एमएचआरडी, एनसीटीई और एनआईओएस के अगेंस्ट में जो है ये केस डालने की बात हो रही है। और जब इस तरह से बातें हो जाएंगी कि हाँ ये केस इनके अगेंस्ट में जा रहा है, तो हम आपको और डिटेल से बताएंगे कि क्या-क्या चीजें हो रही है। तो फिलहाल एनआईओएस को लेकर के इन्हीं सारी चीजों पर चर्चाएं चल रही है। आप सभी एनआईओएस के, Nios से डीएलएड किए हुए बच्चे आप लोग देख रहे हो कि जैसे कि जैस, जैसे जैसे वैकेंसीज आ रही है वैसे वैसे Nios Deled के बच्चे को साइड कर दिया जा रहा है, चाहे बिहार की बात हो जाए या आसाम की बात हो जाए। अभी जितना भी रिक्रूटमेंट आएगा उसमें इसी तरह का स्टेप लिया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ कोई भी स्टेट नहीं जाएगी। क्लियर तौर पे बात ये है। और अभी के टाइम में मतलब कि जहां से भी जो भी स्टेप बढ़ाया जाए एमएचआरडी पे, यानी कि जितने भी मिनिस्टर्स हैं उन पे जो है एक तरह से प्रेशर बनाया जा रहा है कि वो इसमें कोई स्टेप ले, जो गैजेट में शामिल नहीं हुआ था रिकग्निशन लेटर उसको शामिल करवाया जाए। लेकिन कहीं से किसी भी तरीके का जो है कोई स्टेप लेते हुए नज़र नहीं आ रहा है। अब रीज़न क्या है पीछे में, बैक साइड में क्या स्टोरी चल रही है, क्लियर नहीं हो रहा है। बच्चे उसी तरह से परेशान हो रहे हैं इन सभी चीज़ों की वजह से। तो इस तरह का विरोध प्रदर्शन जो कि एक डिसेंट भी हो और आपकी बातों को रखा भी जाए, ये आप सभी को भी करना पड़ेगा। इसका असर होगा कि नहीं होगा हम नहीं जानते हैं, लेकिन ये नहीं है कि भाई असम में जो है रिक्रूटमेंट में इनको शामिल कर लिया जाए, कम से कम इनके दर्द का पता तो चला कि हाँ इन लोगों के साथ हो क्या रहा है। वैसे आप लोगों को भी ये चीजें एक साथ मिल करके पूरे देश के Nios Deled के बच्चों को मिल करके ये काम करना होगा। तो फिलहाल जो है यही अपडेट है Nios Deled को लेकर के, ये सारी चीजें चल रही है। इससे रिलेटेड और कोई अपडेट होगा डेफिनेटली आपको इसी चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। Till then take care.